कभी आपने अपने शहर की कोर्ट या कचहरी में जाकर देखा? अगर नहीं देखा तो जाकर देखो यार, तुम इस सिस्टम का एक सबसे बड़ा जंगल मिस कर रहे हो। मेरे ख्याल से भारत का हर इंसान कोर्ट कचहरी जाने से डरता है, क्योंकि वो इसलिए डरता है क्योंकि इसकी जो चाल है, हमारे जो सिस्टम की जो चाल है वो कछुए से भी ज्यादा स्लो है। नमस्कार दोस्तों, इस वीडियो में बात करूंगा kaagaz movie के बारे में। इसे Zee 5 पर रिलीज किया गया है। इसके अंदर कास्ट है Pankaj Tripathi, Monal Gajjar, I think मैंने उनका नाम सही से लिया होगा, Satish Kaushik और बाकी अन्य कलाकार। अब इसकी जो कहानी है वो एक रियल इंसान के ऊपर, उसकी जो स्टोरी है उसी के ऊपर बेस्ड है। आ, इसको थोड़ा सा इंटरेस्टिंग करने के लिए, एंटरटेनिंग करने के लिए थोड़ा बहुत मसाला इसके अंदर डाला गया है। और मैं ये पक्के तौर पे कह सकता हूं कि इसकी कहानी जो है वो भारत के ज्यादातर लोगों के साथ अच्छे से रिलेट कर पाएगी, क्योंकि कोई ना कोई किसी ना किसी सिस्टम में फंसा हुआ ही होता है, सरकारी तंत्र में फंसा हुआ होता है, तो वो इससे अच्छे से रिलेट कर पाएगा। अब इसकी कहानी की बात कर लेते हैं। भरत लाल नाम का एक इंसान होता है जिसे प्ले किया Pankaj Tripathi सर ने, और ये इंसान जो है वो बहुत मामूली से बैंड बाजे का काम करता है और अपनी लाइफ जो बड़ी खुशी से जी रहा है। तो एक दिन ही डिसाइड करता है कि क्यों ना अपने काम को बड़ा किया जाए, एक दुकान जो है वो बड़ी की जाए। तो लोन लेने के लिए इसको जमीन के कागज चाहिए, तो जमीन के कागज लेने के लिए अपने चाचा के घर जाता है और जहां जाकर इसे यह पता चलता है कि इसे तो मृत घोषित कर दिया गया, इसे सरकारी कागज में मार दिया गया। यहां से इसकी जर्नी शुरू होती है अपने आप को जिंदा करवाने की कागज के अंदर। इस मूवी में जो बातें हैं, जो चीजें दिखाई गई हैं, वो भले ही कड़वी हैं बट वो सच्चाई है यार। इस इंसान की बेबसी देखोगे कि ये इंसान जो है वो डीएम के पास जा चुका है, सीएम के पास जा चुका है, पीएम के पास तक मतलब इसने खत लिख दिए हैं, लेकिन इसको किसी भी तरीके से कोई हेल्प नहीं मिल रही है। भरतलाल केस लड़ने की सोचते हैं और केस लड़ने का मतलब यानी कोर्ट कचहरी में जाना, और कोर्ट कचहरी के जाना यानी उस जंगल में फंसना, उस भूल भुलैया में फंसना जहां से निकलने का रास्ता I think बूढ़ा हो जाता है इंसान या फिर वो मर ही जाता है। एक डायलॉग मुझे इस मूवी का काफी पसंद आया जिसमें यह कहा गया कि सिस्टम को पता है कि उसने क्या गलती की, लेकिन वो कभी भी उसे स्वीकारेगा नहीं। एक बार जरा आप सोच कर देखो कि आप चिल्ला रहे हो और बोल रहे हो कि मैं जिंदा हूं, मैं जिंदा हूं, और आपके सामने जज है, मंत्री है और कोई भी आपकी बात सुन नहीं रहा। आपको ऐसे इग्नोर कर दिया जा रहा है जैसे आपका कोई वजूद नहीं है, आपके कोई अधिकार नहीं है, आप जैसे उस देश के रहने वाले ही नहीं है। कितना ज्यादा बुरा लगता है। और ये सब चीजें इसके अंदर जैसे दिखाई गई और जो Pankaj Tripathi सर ने जो इस पे एक्सप्रेशन दिए यार, वो जो चीज वो फील की ना, कहीं ना कहीं दुख सा, कहीं ना कहीं वो दर्द सा हो रहा था कि यार ये वाला सिस्टम जो है वो यहाँ पे आज की डेट में भी एग्जिस्ट करता है। ऐसा नहीं है कि मैं ऐसी बोल दी ये बात। फॉर एग्जाम्पल मैं अपने ही एक लाइफ का एक छोटा सा उदाहरण आप लोगों के साथ शेयर करूं तो मैं जब इंजीनियरिंग किया करता तो मेरे साथ ही मेरा दोस्त था, तो उसका नाम जो है वो गलती से डीएमसी में कुछ और लिखा गया, स्पेलिंग थोड़ी मिस्टेक गलती होगी, तो उसने अपना नाम ठीक करवाने के लिए लेटर लिखे यूनिवर्सिटी को। अब मैं नाम नहीं बताने वाला कौन सी यूनिवर्सिटी है। तो उसने यूनिवर्सिटी को लेटर लिखे, तो लेटर लिखने के लिए एक नहीं, उसने बहुत सारे लिखे। अब सोचो कि उसका जो नाम है वो कब ठीक हो गया? कुछ दिनों में नहीं, कुछ हफ्तों में बिल्कुल भी नहीं, कुछ महीनों में बिल्कुल भी नहीं, साल में नहीं। उस अपने अपना नाम ठीक कराने में, अपने एक नाम की स्पेलिंग ठीक करवाने में मेरे दोस्त को चार साल लगे। और ये हकीकत है। गलती कोई सरकारी बंदा करता है और उसका हर्जाना, उसका भुगतान एक आम इंसान करता है। और जब ये मूवी देख रहा था तो ये सारी की सारी चीजें मेरे दिमाग में वापस रिकॉल हो रही थी।
वो टाइम जो मतलब वो कोर्ट कचहरी वाला वो जंगल सा और ये सारी चीजें, एक इंसान कैसे भटक रहा है, एक सरकारी तंत्र में फंस गया है, उसकी कुछ गलत लिखा गया है तो उसको कितने ज्यादा मतलब भागना पड़ रहा है, कोई उसकी हेल्प नहीं कर रहा, सब उसको सिर्फ लूटने के लिए लगे हुए हैं। और भरत लाल भाई साहब अपना नाम लिखवाने के लिए किस हद तक नहीं जाता, मतलब क्या क्या नहीं करता। ये तो देखो यार, आप लोगों को ये मूवी देखोगे तभी पता चलेगा, सारी डिटेल से तो मैं बता नहीं सकता। अब मैं अगर परफॉर्मेंस की बात करूं तो Pankaj Tripathi सर ने तो कमाल कर ही दिया, और जो साथ में इनके वाइफ का रोल करने वाली जो Monal Gajjar जी, जो इन्होंने अपना काम बहुत ईमानदारी से प्ले किया, इतनी इनोसेंट, इतनी प्यारी सी वाइफ है एक तरीके से इन्होंने जो प्ले किया है, अपने अपने पति को पूरा सपोर्ट करती हैं, हौसला अफजाई करती हैं और बहुत साथ देती हैं इनका। और सच कहूं यार, ये अपने रोल में बिल्कुल जच रही थी। कहानी भी काफी अच्छी है, एक तरीके से आपको सिस्टम का एक फेस दिखाएगी कि भी हाँ सिस्टम कैसा होता है, कैसे वहां पर काम किया जाता है और कैसे होता है, कैसे करवाया जाता है। मेरी तरफ से इस मूवी को मैं देना चाहूंगा सेवन आउट ऑफ टेन सर। अगर जिन्होंने ये मूवी देख रही है तो प्लीज कमेंट करना कि आप लोगों को मूवी कैसे लगी, या फिर आपके साथ भी कुछ ऐसा हुआ है जैसा इस मूवी में, मतलब कुछ इतना ही नहीं बल्कि कुछ ऐसा रिलेट नाम को लेकर, ऑब्वियसली ये चीजें तो होती रहती हैं। और जिन्होंने नहीं देखी तो मैं उनको जरूर कहूंगा कि यार एक बार तो इस मूवी को देखो यार, ये करती है, डिजर्व करती है कि आप इसे देखो, आपको सिस्टम का कुछ फेस पता चले। तो बस आज के लिए इतना ही था इस वीडियो में। Thanks for watching this video, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।